इसी बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दें कानपूर के बिक्रू गाउं में दो जुलाई की रात आठ पुलस कर्मियों की हत्या करने वाले अपराधी विकास दूबे के चचेरे भाई शिवम दूबे को स्टीएफ ने गिरफतार कर लिया है शिवम दूबे को स्टीएफ ने चौबे पुर से पकड़ा है शिवम पर पुलस ने 50,000 रुपे का हिनाम रखा था दो जुलाई की रात शिवम भी विकास दूबे के साथ मिलकर पुलस वालों पर गोलियां चला रहा था वारदात को अंजाम देने के बाद शिवम दूबे फरार हो गया था जिसके बाद शिवम अपने कई रिष्टदारों के घर चिपता रहा